नवरात्री के हार्दिक्ष उपकामनायद भगतो नवरात्री में आठवे दिनमहा गौरी शक्ति की पूजा की जाती है नाम से प्रकट है कि इनका रूप पुर्णता गौर्ण का है इनका उक्मा, शंक, चक्र और पुंद के फूल से की गई है अश्ट वर्षा भवेद गौरी यानी इनकी आयू आठ साल की मानी गई है इनके सभी आबूशन और वस्त्र स्पेध हैं इसलिए इने श्वेतामबर धरा कहा गया है चार भुजाएं और वाहन ब्रिशब है इसलिए ब्रिशा रुढ़ा भी कहा गया है इनके उपर वाला दाहिना हाथ अभे मुद्रा तखा नीचे वाला रिशूल धारन किये हुए है उपर बाय हाथ में डमडू और धारन कर रहती है और नीचे वाले हाथ में बर मुद्रा है इनकी पूरी मुद्रा बहुत शान्त है पती रूप में शिव को प्राप्त करने के लिए महागौरी ने करफोर तपस्या की थी इसी वज़े से इनका शरीर कारला पर गया लेकिन तपस्या से प्रिकन होकर भगवान शिव ने इनके शरीर को गंगा के तरफ परवित्र जल के दो कर तांती मैं बना दिया इनका रूप और वर्न का हो गया है इसलिए मा महागौरी पहलाई ये अमोग फलडाइनी है और इनकी पूजा चे भक्तों को तमाम कलमश दुल जाते हैं पूर्वे संचित पाप भी नश्ट हो जाते हैं महागौरी का पूजन अर्चन उपासना अराधना का लियान कारी है माता की इस गौर्टा का उप्मा शंक चक्र और कुंद की के माला से की गई है अश्ट वर्षा भवेत कोडी का अनुसार महागौरी भगवती की आयू सर्वदा आठ वर्ष की मानी गई है पौडानी कथा के अनुसार भवान शिप को पती रूप में पाने के लिए देवी ने कठोर तपस्या की थी जिससे उनका शरीर काला पर गया था देवी के तपस्या से प्रसन्न होकर भावान ने उन्हें स्युकार करते हैं और शिव जी उनकी शरीर को कंगा जलसेद होते हैं तब देवी विद्यूत के समान अत्यंत कांती में गौर वर्न की हो जाती है तब ही से इनका नाम मा गौरी पड़ा माता का आटवा रूप मा गौरी का है मा गौरी बैल की सवारी करती है माता को नारियल से बनी मिठाई का भोग लगाना अवस्तर गौरी भवान गनेश की माता पार्वती का अफ्तार है हाला कि माहाराष्ट्र में यह माना जाता है कि गौरी गनेश की बहन है जो उनसे मिलने आ माहंगौरी की दो मोत्य duplic की गई है क्या मा दुर्गा और गौरी एक है हाँ देवी गौरी दुरगा जिनने शेर वाली माता शेर पर सवार करने वाली मांग के नाम से भी जाना जाता है और महा गौड़ी या गौड़ी माता देवी दुर्गा की आठवी सकती है जो नौफ दुर्गा